Hello friends, मेरा नाम है Ritu and welcome to my channel learn vocabulary with Ritu. तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Twins किसे कहते हैं, Twins का मतलब क्या होता है। इससे पहले हम जान लेते हैं कि इस वर्ड को बोलते कैसे हैं, मतलब इसका उच्चारण कैसे करते हैं। तो इस वर्ड को हम Twins पढ़ते हैं। Twins, ट के नीचे ऊ की मात्रा नहीं लगेगी, इसे हम पढ़ेंगे Twins, Twins. और इसकी स्पेलिंग होती है T W I N S, twins. और अब इसका मतलब जान लेते हैं। इसका मतलब जुड़वा होता है, और लेकिन हम इसका मतलब अच्छे से जान लेते हैं। जब कोई औरत एक ही समय पर दो बच्चों को जन्म देती है तब उन दोनों बच्चों को Twins कहते हैं। हो सकता है कि वो दोनों बच्चे एक जैसे ही दिखते हों, मतलब सेम ही फेस हो, एक ही जैसा एक ही चेहरा हो। या ये भी हो सकता है कि उन दोनों Twins में से एक लड़की और एक लड़का हो। किसी मादा जानवर मतलब एनिमल के भी अगर एक ही समय पर दो बच्चे हों तब उनके बच्चों को भी Twins कहेंगे। तो Twins का मतलब आपको समझ में आया कि जब कोई एक औरत एक ही समय पर दो बच्चों को जन्म देती है तब उन बच्चों को Twins कहेंगे। हो सकता है कि उनके चेहरे एक जैसे हो, मिलते जुलते हों, या ये दूसरी सिचुएशन में ये भी हो सकता है कि उन Twins में से एक लड़की हो और एक लड़का हो। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी, Twins का मतलब समझ में आया होगा। तो चलिए आप इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। मेरे क्लास में दो जुड़वा बहनें थी जिनका नाम मेघा और मानसी था। They were twins sisters in my class whose name were Megha and Mansi. They were twins sisters in my class whose name were Megha and Mansi.